ऐसा लग रहा है कि लक्षद्वीब को लेकर पियमोदी ने कोई बड़ा प्लैन बना लिया है। अलावा यहां पर आम नागरिक विमान भी आजा सकेंगे। साथ ही अन्य मिलिटरी एरक्राफ्स की लेंडिंग और टेक ओफ यहां से हो पाएगी। लेकर भारत की नई स्ट्रेजी ने ना किवल चीन और पाकिस्तान जैसे दुश्मन देशों बल्कि एश्या के कई छोटे देश जिनकी अर्थव्यस्था टूरिजम पर निर्भर करती है। इसराइल की मदद से भारत लक्षद्वीप में खारे पानी को मीठा बनाने के लिए प्लांट लगाने जा रहा है। भारत के दुवरा लक्षद्वीप में इंफ्रस्ट्रक्चर के निर्मान से ना किवल यहां कूरिजम बढ़ने से इस इलाके में मौझूद मालदीव जैसे देशों को बड़ा नुकसान होगा बल्कि इसका असर अन्य देशों पर भी पड़ेगा। Make My Trip के मौझूदा आकड़े के नुसार लक्षद्वीप के सर्च में 3400 फीसिदी की इस वक्त ब्रिधी दर्श की गई है। प्ये बोधी ने बिना मालदीव का नाम लिए उसे घुटने टेकने को मजबूर कर दिया। निश्यत ही इन बातों का असर चीन पर भी पड़ने वाला है। चारों तरफ से समंदर और प्रकृतिक संसाधरों से घिरा लक्षद्वीप अब भारत समय दुनिया के अलग अलग कोने से मालदीव जाने वाले लोगों के लिए एक अच्छा विकल्प होने जा रहा है। इससे में इसका प्रभाव सबसे जादा मालदीव पर पड़ेगा क्योंकि मालदीव की अर्थ विवस्था पर्याटन पर ही निर्भर करती है। करते हैं करते हैं